तस्वीरे आपको TV स्क्रीन पर दिखा रहे हैं ये काफिला NDA का प्रत्रिधी मंडल राष्टपती भवन पहुचा है राज्ना सिंग अमिश्यार राष्टपती भवन पहुचे है सरकार बराने का दावा लेका दूसरे सहयोगी दल भी राष्ट्रपती भवन पहुंचे हैं अपसे थोड़ी देर पहले आपने देखा संसत के सेंट्रिल हॉल में किस तरह से नरेंद्र मोधी को एंडिये संसधिये दल का नेता चुना गया और उसके बाद यहां पर राष्ट् वो राष्ट्पती भवन पहुंचा है राजना सिंग नहीं नरेंद्र मोधी के नाम का प्रस्ताव रखा था और तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं यहां पर जो डेलिगेशन का काफिला है वो पहुंचा है उस दौरान की तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर हैं राजना स सिंग अमिच्चहा राश्च्पती भवन पहुंचे हैं, दूसरे सायोगी dal भी राश्च्पती भवन पहुंचे हैं, राश्च्पती को दो जा इसंवर्धन पत्र भरभा हैंने लो जो कि अलीए तो काम करेंगे और सरकार से पहले कि यहां पर स्टेप बाई स्टेप पूरी की जा रही है यहां पर दूसरी पूरी की जा रही है समर्थन पत्र सौपा जाएगा यह प्रीपोल अलायंस था बीजेपी लगाता इस बाद को कह रही है और यहां समर्थन पत्र सौपने के लिए डेलिगेशन राष्टपती भवन पहुचा है जहां पर वो पूरी दितस्वीर है वो साफ रखेंगे राष्टपती के सामने और अब नौ तारिक को शपत ग्रहन संभारों होगा इस तरह की जानकारी भी निकल कर सामने आ रही है नरेंद्र मोदी संसद्य दल के नेता चुन ल बड़ी तस्वीर बड़ी खबर बड़ी जानकारी नियूज एटी नेटवर्क आपको दे रहा है नई सरकार के गठन को लेकर जो तमाम प्रक्रियाएं होती हैं उनका पालन यहां पर सिलसलेवार तरीके से किया जा रहा है अभी थोड़ी देर पहले आपने संभुधन सुन नरेंदर मोदी का और कहा कि यह सरकार जो एंडिय की मद्बूत सरकार रहेगी मद्बूती के साथ जनता के हित्व पे काम करेगी अगले 10 साल का विशन भी इनोंने दिया है और इस बात को दोराया कि हां मैं जानता हूं कि मैं 10 साल कह रहा हूं और आप देखेंगे कि हम किस तरह से काम करेंगे और अब यहां पर राष्टपती को मिलने के लिए यह डेलिगेशन पहुचा है इससे पहले ही तमाम सयोग्यों से समर्थन पत्र पर दस्तक करवा लिए गए थे वो अप्चारिक्ताय पूरी कर ली गई थी और अब यहां पर यह एंडे का डेलिगेशन रा पनकल्यान यहां पर विधान मंत्री मोदी को उन्होंने स्वृतिचन देकर उनका अभिनांदन किया उस दौरान के दस्वीरे आपके ठीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं टीडीपी ने दौर आया है कि वह एंडे के साथ है और साथ बनी रहेगी बेत्रीन प्रदर्शन टीडीपी ने किया इन चुनावों में और ना सिर्फ लोकसभाचनावों में बलकि विधान सभाचनावों में भी पवन गौल हमारे सायोगी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं पवन जरा बताएं क्या हल चल है ये देखे तमाम जो एन डिये के सेयोगी हैं वो राश्पती बहुन के लिए रवाना हो रहे हैं दिरे दिरे के बाद में प्रदान मंत्री भी राश्पती बहुन जाने की खबर आ रही है और वहां जाकर तरकार बनाने के लिए दवा पेश करेंगे लेकिन उससे पहले जैसे कि आपने देखा आज अंडिये के नेता के रूप में चुने जाने के लिए उसका जो अनुमोधन है उसका समर्थन जो है वो गिरामंत्री अमिश्या ने बिहार के मुक्र मंत्री नितीश कुमार ने उनके अलावा चंडराबु नाइडू समित तम आडवाने से मिलने पहुँचे हैं नरेंद्र मोधी पवन बताए अपनी बात कम्पीट कर लिजे पवन पर जब कोई बड़ा मौका होता है तो प्रदारमंत्री नरेंद्मोधी लालकर नाइडवानी के आवाज पहुचते हैं उनसे पहुचकर पहुंचकर उनका आशीरवात लेते हैं तो आज बहुत बड़ा मौका है तीसरी बार वो सरकार बनाने का दावाद पेश करने जा रह है कि वो प्रदानमंत्री नरिंद मोदी जो मुरली मरवर जोशी है पार्टी के वरिश निता उनके आबास भी जाएंगे और वहां से फिर प्रदानमंत्री राजपती वहां जाकर सरकार बनाने के लिए दावा पेश करेंगे अब से दोड़ी दिर पहले जैसे कि एंडिये की प्रदानमंत्री नरिंद मोदी को एंडिये के दल के नेता के रूप में चुल लिया गया है उसके बाद में अब सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे और अब 9 जून को प्रदानमंत्री नरिंद मोदी शाम को तीसरी बार प्रदानमंत्री पत्की शपत लेंगे बिल्कुल तो कह सकते हैं पवन की तमाम वो जो आपचारिक्ता हैं जो नई सरकार के घठन से पहले की जाती हैं उन आपचारिक्ताओं की हर प्रक्रिया का पालन यहां पर किया जा रहा है पहले नेता चुना गया उन्हें और अब सरकार विराने का दावा पेश करने के लिए एंडिया का डेलिगेशन राश्मती भवन पहुचा है समर्सन पत्र सौपे जा रहे हैं और लगाता है पवन यह साब भी कह जा रहा है एंडिया के तमाम पार्टी की ओर से की प्रीपोल अलायंस है तो ऐसे में जो भी विपक्ष्क बाते कह रहा है वो से धम फिलाने के लिए के लिए कि जहते ही परिणाम आया उसी दिन से बड़ स embrn मोधी को अपने नेता के रूप में चुना, उसके बाद में पिर आज और पर्लीमेंटरी पार्टी की भरणा कोई उसमें प्रशारी को नितीश कुमार हो या चंमर घुर्णा लेकिन अब परसों से निव तारी को आप शबत लेने वाले हैं चंदरबाबु नाहिडू ने कहा कि प्रदानमंतरी अपने बड़े और कड़े फैसले ले ले जाने जाते हैं आर्थिक विकास के लिए जाने जाते हैं तो लगातार सभी जो एंडिये के नेता थे उन्होंने प कि एंडिये जो है वो एक जोट है एक साथ मजबूत है एक साथ कड़ा हुआ है कहीं कोई दिक्कत नहीं हैं जो भी नेगोशेशन्स है मिनिश्ट्रीज को लेकि वो लगातार ब्ये पी के बड़े नेतार अपसमें बातचीछ कर रहे हैं चाहे बो ग्रहमंतरी अमिश्चा की करें लेकिन एक जुट है उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है और यही कारण है कि आपने देखा कि पाँच तारी को इंडिया गठवंदन की बैटेक भी हुई उसके बाद में इंडिया गठवंदन में तह किया कि वह मजबूत विपक्ष के रूप में विपक्ष में बैटेंग पावन की जो अफर्मेशन मिला है अपने सयोग्यों की ओर से बीजेपी को और आज नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में भी ये कहा कि अगले दस साल हम प्रतिबत्ता के साथ काम करेंगे इस बात को दो रहा है कि मैं अगले दस साल जान बूच का इस शब्द का सिमाल कर जाहिर तोर पर प्रदान मंत्री जो कुछ भी बोलते हैं तो वो सिर्फ ऐसे बोलने के लिए नहीं बोलते हैं उनकी बातों का गहरा मतलब होता है और जैसे कि आपने नितीश कुमार को भी सुना होगा क्यों यहां तक कहा तक यह आप फिर से अगली वार आएंगे तो जो कहना था यानि कि एंडिये बिलकुल विश्वास में हैं एंडिये मजबूत है एंडिये एक साथ है हालांकि बीजेपी को पूर्ण बोहमत मिलने से थोड़े से अज्यू संक्या है वो कम रह गई लेकिन बीजेपी भी लगातार उसाहित है बीजेपी जिस तरह से 32 साल से नहीं बना पाई लेकिन कुछ संक्याही शौर्ट रह गई लेकिन उसके बाबजूत भी बीजेपी उससाहित है उसके सासाथ एंडिये के पास पूरे नमबर थैं मजबूत इस्तिती में एंडिये है कहीं कोई समस्या नहीं है और यही कालना कि लगाता है जब आज प्रदान मंतरी आज फिर से अपने पुराने रंग में देखे हालांकी बीजेपी को जो संक्या शौर्ट रहे थी कहीं न कहीं उनके दो-तीन दिन की नेता और कारकरता वा तोड़ी सी मायूसी जलूर थी लेकिन आज फिर से प्रदान मंतरी अपने पुराने रंग में देखाई दिये अशिरवाद लेना ज़रूरी था और वो मैसेज भी देने की कोशिश करते हैं कि अपने बुजूर्ग और बड़े नेताओं का आशिरवाद लेते हैं तो फिलाहल प्रदान मंतरी मौझूद है लालकृष आडवानी के घर के अंदर हैं चाहे वो लालकृष आडवानी हो मुर्ली मनोह जोशी हो और वो यह जिस तरह से हमारे सायोगी बता रहे हैं कि बड़ा संदेश देने की कोशिश करते हैं कि किसी भी बड़े या शुब कारे से पहले अपने बड़ों का आशिरवाद लेना जरूरी होता है उनका मार्ग दर्शन कर लेना जरूरी होता है और ऐसे जब तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है एंडिये प्रधार मंतरी बनने जा रहे हैं नरेंद्र मोधी तो ऐसे में वो लालकृष आडवानी से मुलाकात करने उनके घर पहुंचे हैं तस्वीरे लगातार हम आपको दे रहे हैं हम आपको हर हलचल की जानकारी भी दे रहे हैं कि किस तरह से जो एंडिये का डेलिगेशन है राश्च्वती भवन पहुंचा है और नरेंद्र मोधी पहुंचे हैं सिधे संसत से निकल कर लालकृष आडवानी के घर उनसे मुलाकात करने ये बड़ी हलचल बड़ी तस्वीर नई सरकार के घठन से पहले जहां एक तरफ तमाम जो अपचारिकताएं हैं वो पूरी की जा रही है और वहीं दूसरी तरफ नरेंद्र मोधी पहुंचे हैं लालकृष आडवानी से मिलने उनका मार्गदर्शन हासिल करने के लिए कहां ये भी जा रहा है कि पूरी संभाव होना है उससे पहले हमने देखा जब संसद्य दल की बैठक हुई तो उसके संबोधन में हर सहयोगी ने के दौर आया कि शिरा सिंग चौहान कुछ कहने से नहीं कि आए जाए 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 संद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् तो ये भी कलक्दला का संघश होता है जब इतने सारे पत्रकार घेर लेते हैं किसी बड़े नेता को तो उनकी बाइट लेना साउंड अच्छे से आ जाए वो भी संघश होता है फील्ड का ये अपना अलग चालेंज है क्योंकि सभी की कोशिश होते हैं कि वो भी इस मौके पर बाइट लें और ऐसे में उस भील को नेता का बाइट देना वो भी एक अलग तरह की चुनौती पेश करता है लेकिन साथियन दुस्वीरे आपको दिखा रहे हैं हर हलचल जो पारलिमेंट के बाहर है वो भी बता रहे हैं किस तरह से एंडिया का डेलिगेशन पहुचा हुए है राश्वती भवन उसके बारे में जानकारी हमने आपको दी और हमारे सायोगी जो अलग अलग जगाओं से जो पूरी हापनिंग्स हैं उनकी अपडेट आप तक महुचा रहे हैं पहुचे नरेंद्र मोधी उनसे मुलाकात करने के लिए वो हमने आपको बताया